Hello everyone, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल दाहो पुतराखन में तो देखिए हम लोग वैदिक सब्वेता पढ़ रहे हैं जिसमें कि हमने पहला भाग इसका पढ़ा है रिगवैदिक काल या फिर पूर्ववैदिक काल ठीक है कि जो रिगवैदिक काल था उसमें जो आरे लोग थे उनकी कही न कहीं संस्कृति उनका रहन सहन आगे आने वाले टाइम में बदल गया था इसलिए इसको उत्तरवैदिक काल कहा गया है ठीक है इसके साथी साथ जो आपका रिगवैदिक काल था उसमें हमने पढ़ा कि तामबे का सबसे जादा या फिर टिन का ये लोग प्रयोग किया करते थे घुके एटा जिले से इसके साख्ष्य मिले हैं लो हेगे दूसरी बात आती है इसके टाइमिंग कि कि आखिर इसका टाइमिंग क्या था इसका काल क्या था त्व iska करना है 1000 इशापूर्व से लेकर 600 इशापूर ठीक है और 600 इशापूर्व को कहीं पर 500 इशापूर्व भी देखने को मिल सकता है तो इस चीज में कन्फ्यूस नहीं होना है कहीं न कहीं समय का निरधारन उस तौरान नहीं किया गया था तो यह थोड़ा बहुत डिफ्रेंस आ स तो 600 इसापुर्व अगर देखने में देखने को मिलेगा तो आपको वह सही करना है 500 इशापुर्व से controvers було देखने को मिलेगा तो ऑफो करना है दोनों आप option देखने को नहीं मिलेगे exam में ठीक है दोसरी बात हमने की थी कि रिग वैधिक काल ठीक है अब अगर इनके उपवेद की बात की जाए तो अथर्ववेद का जो उपवेद है वो है अर्थसास्त्र इसको सिल्प सास्त्र भी कहा जाता है अब देखे अर्थसास्त्र का मतलब चानक के वाला अर्थसास्त्र से बिल्कुल नहीं है अर्थसास्त्र का मतलब है यह इसका उपवेद है और इसमें वर्णन तो एकोनोमिक्स का ही किया गया है याने कि मुद्रा वगेरा का वर्णन किय कर लेकिन उस तरीके से नहीं है जो चानक के वाली बूक में है चानक के वाली अर्थसाथ अलग है यह अर्थसाथ अलग है शामवेद के उपवएद की बात की जा है तो इनके विशयवस्तों एक ही इसलिए इन तीनों वेदों को क्या कहा जाता है इसको कहा जाता है वेदत रही और वेदत रही का मतलब होता है इनकी जो विश्यवस्तु है वो क्या है सेम है विश्यवस्तु से क्या मतलब है यानि कि इन तीनों वेदों में यग्य का वर्णन किया गया है पूजापाट का वर वर्णनन भी किया गया है जैसे के जादू टोना, वशीकरण, तंत्रमंत्र और साथे साथ इसमें ये भी कहा गया है कि ये जो आर्ये लोग थे ये इस दोरान क्या करते थे अपनी फसल को बचाने के लिए कुछ उपायों का भी प्रयोः क्या करते थे यानि कि कुछ उपाय भी ये लोग अपनाते थे पश्व।क्षिवं से अपनी फसल को बचाने के लिए तो ये सारा वर्णन किसमें किया गया है अथर्व वेद में ये वर्णन किया गया है इन वेदों के बारे में इतनी जानकरे आपको होनी चाहिए इसके साथी साथ चौप पर ये यजूर वेद है इसको दो भागों में डिवाइड भी किया गया है एक तो है कृष्ण और यजूरवेद और दूसरा है आपका सुकले यजूरवेद इसके साथी साथ यहाँ पर आपको एक चीज ध्यान देनी है गध्य भी लिखे गए हैं इसमें और पद्य भी लिखे गए हैं गद्य पद्य दोनों का वर्णन है वो आपका यह जुरुवेत है उसमें गद्य पद्य दोनों लिखे गए हैं ठीक है इस चीज को याद रखना है अब अगर हम बात आते हैं आर्यों के बारे में जहां पर हम पढ़ रहे थे कि आर्य जो है किस तरीके से रहते थे पहले इनका क्या था जो प्रशाष्णी की काई थी यानिकि राजा का चुनाव किसके द्वारा किया जाता था दो समीतियों के बारे में दो समीतियों से किया जाता था दो संस्थाओं से जिसमें एक थी समीति और दूसरी सभा ठीके सभा और समीति के द्वारा राजा का चुनाव किया जाता था यानिकी जो भी उनका वर्ण ब्यवस्था थी वो किस तरीके से थी करम आधारित थी लेकिन आपका जो उत्तरव्यदी काल आते आते इनकी वर्ण ब्यवस्था क्या हो गए थी यह हो गए थी जन्म आधारित हो गए थी थी के वर्ण ब्यवस्था क्या हो गए थी जन जन्म आधारित होगी थी जन्म आधारित वर्ण ब्यास्ता होने की वज़े से क्या हुआ था जो राजा का पूत्र है वो आगे आने वाले टाइम में राजा ही बनेगा ब्रहामण का पूत्र ब्रहामण ही बनेगा शूद्र का पूत्र शूद्र ही बनेगा इस तरीके की गौमती कहा जाता था। ठीक है उसको क्या कहा जाता था राजा को गौमती नियुक्तों है और लेकिं उत्तर व्याति काल में आते इस गौमती से यह क्षों सीरों के लड़ाई करते थे गाइप को सबसे स्ट्रेस्ट माना गया था उसी चीज़ के लिए लोग लड़ाई करते थे गाय को दान देने का भी वहाँ पर क्या था प्रचलन था लेकिन यहां आते आते उत्तरवैदिक काल में आते आते भूमी के लिए भी ये लोग लड़ने लगे थे यानि कि अभी अपनी भू परवत वाले इलाके में भी बसने लगे थे और हिमाले के जो पूर्वी हिमाले हैं वहां पर भी ये लोग बसने लगे थे तो तीन परवतों का नाम आपको याद रखना है वो कौन-कौन से हैं मैनाख कौँच और त्रिकुट इनका विस्तार जो था अब यहां तक हो गया मैनाख कौँच और त्रिकुट अरे जो तीनों परवत श्रिंखलाएं आती हैं यह आती हैं पूर्व हिमाले में तो कहीं न कहीं अभी छेत्र का विस्तार भी करने लगे थे और जो है पहले सिर्फ यह तटपर ही थे गंगा सिंदु अगेरा के तटपर अब इन्होंने आग कि लोही का अब अविश्कार हो गया था लोहाई ने कहीं ना कहीं मिल गया था जिसकी वज़े से इन्होंने क्या क्या क्रिशी करना शुरू कर दिया था ठीक है और लोही को यह लोग कहा करते थे श्याम आयस लोही का नाम यह लोग क्या लिया करते थे श्याम आयस कल मैंने आपको तामे का बताए था तामे के लिए ये लोग कहा करतें थे । ऐसे बहुत इंप्वॉर्टन सीजहें आपको याद होनी जौ और चावल चावल इनकी क्या थी? मुख्या फसले थी तो यहीं से एक question पूछा जाता है कि जो उत्तरवैदिक काल है उसके आय का क्या साधन था? यानि वो किस तरीके से अपने आजीवी का चलाते थे? तो उत्तरवैदिक काल में आते आते हैं इनकी आय का जो साधन था वो क्रिशी हो चुका था और अगर हम पूरवैदिक काल की बात करें यानि रिगवैदिक काल में इनकी आय का क्या साधन था? पशुपालन इनकी आय का साधन था इन दो चीजों में आपको डिफरेंस पता होना चाहिए ये question exam में पूछा जाता है तो क्रिशी इनका क्या हो गया था? आय का साधन यहां आते आते तक हो गया था इसके अलावा अगर बात करें महिलाओं की तो महिलाओं के इस्तिती उत्तरवैदिक काल में आते आते कहीं ना कहीं थोड़ा नीचे चली गई थी इस दोरान इन्हें जो है सूद्र के समान माना जाता था याने की सिर्फ सेवा करवाने का काम ही महिलाओं से किया जाता था ना ही इन्हें सिक्षा का अधिकार था ना ही इन्हें व्यग्ये वगेरा में बैकने का अधिकार दिया गया था और ना ही इनको जो है संपती वगेरा का अधिकार दिया गया था ठीक है तो यह चीज़ आपको यहां पर नोट कर लेनी है इसके अलावा आपको उत्तरवेदी काल में जो है चार मृद्भांडों का वर्णन मिलेगा मृद्भांड का मतलब है बरतन ठीक है जैसा हमने सिंदु सब्वेता में पढ़ा था वहां पर भी बरतनों का उपयोग किया गया था जो किस तरीके थे काला और लाल उस पे जो है का काला मृद्भांड दूसरा आपको लिखना है काला पॉलिष दार मृद्भांड तीसरा आपको लिखना है चित्रित धूसर मृद्भांड और पाच्वा आपको लिखना है लाल मृद्भांड तो एक सम्झन ह dal याहं से क्या है पूंचा आधा है कि निम्णिलिकित में से उत्तरवैधिक काल में सबसे जाधा इसम प्रचलीद कौन chrome करिया यह प्रचलीट कौण сधा तो आपका लाल्मर नहीं सरवादीक प्रचलीट म्रत बान था सरवाधिक प्रचलीट था ये ठीक है इसके साती साथ जैसा हमने उत्तरवेदी या रिगवेदी काल में पढ़ा था कि उनके जो पसंदिय देवता कौन से थे इंद्र भगवान को वो लोग बहुत ज़ादा मानते थे लेकिन ये उत्तरवेदी काल में आते आते इनके सरवाधिक प्रिय जो देवता हुए थे वो हुए थे प्रजापती सरवाधिक प्रिय देवता अगर इनसे पूछे जाते हैं आपके तो वो थे आपके प्रजाबती इसके साथी साथ विश्ण भगवान को ये लोग रक्षक के रूप में मानने था थी उनको विश्ण भगवान को रक्षक के रूप में मानते थे और पूशन एक देवता थे जो कि शूद्रों के देवता कहलाते थे ठीक है, नेक्स आपको लिखना है पूशन पूशन को माना जाता था शूद्रों के देवता और इसके साथी साथ जो पशुपक्षी होते थे याने कि पशुओं के देवता भी इनको माना जाता था आपको पूशन किसको माना जाता था पश्व के देशता को या-फिर चूद्रो के देशता को पूशन कहा जाता था। इसके साथ यहाँ पर टोटली चार यग्य करवाए जाते थे जिनके नाम आपको आप नोट करने हैं। तो सबसे पहला है आपका राजशूय यग्या और राजशूय यग्या जो किया जाता था था वो राज्य भिशेक के टाइम पर किया जाता था दूसरा है आपका राज्यूश यग्या राज्यूश किया जाता था दिव्य शक्ति प्राप्त करने के लिए तीसरा आपको लिखना है अश्वमेग यग्या अश्वमेग यग्या जो किया जाता था ये राज्ये क्या विस्तार करने के लिए किया जाता था अन्तिम है आपका वाजपेई यग्या वाजपेई यग्या किया जाता था रथ दौड के लिए यानि कि जो रथ दोर ये करवाते थे उससे ये अपनी शक्ति का प्रदशन करते थे अश्वमेगयगय की बात करें तो अश्वमेगयगय अपने सुना भी होगा कि राजा क्या करता था अपने घोड़ों को छोड़ देता था और जिस चीज राज़े से वो घोड़े जाते दहुता था राजा के कबजे में आजाता था जहां पर अंगोड़ों को रोग दिया जाता था वहां पर युद्ध करना पड़ता था ठीक है उसको कहा चाटा लेना है इसी तरीके से याद कर लेना है इसके अलावत देखिए इस तोरान ये उत्तरवैदिक काल में आते आते गोत्र प्रथा का भी जो है विस्तार हो गया था गोत्र प्रथा भी यहां पर चलने लगे थी गोत्र प्रथा का क्या मतलब होता है जैसे कि कोई भी व्यक्ति है उसकी जो संतान होगी, और अगर वो same गोतर से है, जाने जाने की दो लोग हैं अगर, इन दोनों का गोतर same है, अभी भी ये चीज हमारी दर चलती है, आप लोगों को ध्यान होगा, कि एक ही गोतर में जो है विवा नहीं किये जाते हैं, विवासंबंद नहीं बनते हैं अगर कहीं पर भी किसी की शादी वगएरा करवानी होती है तो सबसे पहले पूछा जाता है कि उनकी जो नानी या फिर दादी है उनका गोत्र पता किया जाता है और अगर गोत्र सेम है तो शादी नहीं करवाई जाती है तो गोत्र प्रथा जो निश्क और सत्मान क्या होता था मुद्रा की इकाई को कहा जाता था चीक है मुद्रा की इकाई को निश्क और सत्मान कहा जाता था इसके साथ जो निश्क आपका है इसको सोने से भी इसकी तूना की जाती है यानि सोना भी इसको कहा जाता था तो अगर एक्जाम में पूछा कि नीश को किसके लिए कहा जाता था वहां पर option आपको या तो सोना देखने को मिलेगा या फिर मुद्रा की इकाई ही देखने को मिलेगा दोनों चीज़ें वहां पर भी आपको देखने को नहीं मिलेंगी तो यह चीज़ भी याद रखनी है अंत में एक चीज़ आपको और ल लिखना है आपको इंद्र इंद्र को कहा जाता था युद्ध का नेता एवं वर्षा का देवता एवं वर्षा का देवता दूसरा लिखना है आपको अगनी अगनी जो थी वो देवता एवं मनुश्यों के बीच मध्यस्त थी ठीक है देवता एवं मनुश्यों के बीच मध्य तीसरा आपको नोट करना है वरुण वरुण को कहा जाता है पृत्वी एवं शूरे के निर्मादा पृत्वी एवं शूरे के निर्मादा ठीक है चोथा आपको लिखना है सोग सूम को कहा जाता है वनस्पति देवता नेक्स्ट आपका विश्णू और विश्णू को कहा जाता था विश्व के पालन करता ठीक है विश्णू को कहा जाता है विश्व के पालन करता नेक्स्ट है आपका मरूत और मरूत को कहा जाता था आंधी तूफान का देवता ये इसी तरीकी से पूछा जाता है जैसे इंद्र आपको बहुत जादा पूछा जाता है इंद्र किसका देवता था तो युद्ध का नेता एवं वर्षा का देवता इंद्र को कहा जाता है ठी का एकाश का देवता इनको इसी तरीके से याद कल लेया है ये रिगव्यादिक काल के देवता के संबंद है पर जो तरीके से धर इस के साथ आपको एसे ही पढ़ के साथ आपका जो व्यादिक सब्ड़ाति फिए और और आपके जैन धर्म का उद्य होता है वो आपके 600 इशापूर्व के बाद से ही शुरू होते हैं उसको हम नेक्स सेशन में पढ़ेंगे आप इसको पढ़के बताना मुझे की कैसा लग रहा है क्लास पढ़ने में इसके साथ ही आची क्लास में एंड करती हूं धन्यवाद